तो अभी विंटर आ रहा है और इस टाइम पौधों की ग्रोथ करना थोड़ा मुश्किल होता है और पौधों की ग्रोथ नहीं होती, पौधों में अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती। ये बहुत सारे फ्रेंड्स की प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बहुत ही बढ़िया Fertilizer के बारे में बताऊंगी, जो एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी है।
और ये
जो Fertilizer है एक पौधे को पूरा न्यूट्रिशन देगा, जिनसे पौधे में बेशुमार फूल फल आएंगे और ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया से होगी।
तो हमारे
प्लांट जो होते हैं एक ही ब्रांच होते हैं, तो इनमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती। तो ये देखिए, इसके लिए हम प्लांट को पिंचिंग करते हैं और पिंचिंग करने का मतलब होता है जो टिप का पोर्शन है इसमें सिर्फ ऊपर की दो पत्ती हटा दिया है, आप देख लीजिए।
तो इनमें एक साथ नए नए बहुत सारे ब्रांचेस आएंगे और बहुत सारे फ्लावर्स भी खिलेंगे।
बहुत बढ़िया Fertilizer बताने वाली हूँ जिससे फ्री का Fertilizer है और प्लांट में बढ़िया से फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो बाज़ार से महंगे खाद ख़रीदे बिना भी अच्छे से gardening किया जा सकता है और मैं Organic Fertilizer हमेशा यूज़ करती हूँ अपने प्लांट में और आपसे शेयर भी करती हूँ फ्रेंड्स। और ये फ्री का Fertilizer होते हैं, लेकिन इनका रिज़ल्ट बहुत बहुत ही बढ़िया होता है। तो हमारे जो विंटर के प्लांट होते हैं इनको भी दे सकते हैं या किसी भी परमानेंट प्लांट में भी दे सकते हैं। और ये देखिए, गुड़ाई करना बहुत एक ज़रूरी होता है। तो किसी भी प्लांट में सात से दस दिन के गैप में प्लांट में हल्की सी गुड़ाई कीजिए। तो मेरे पॉट में जितने सारे जो घास फूस उग जाते हैं इनको मैं फेंक देती हूँ, इससे पौधे को पूरा न्यूट्रिशन मिलता रहता है। और लास्ट वीडियो में मैंने बताया है आपको अभी मिट्टी में कौन-कौन से Fertilizer देने हैं, कौन से रूट ट्रीटमेंट करने हैं जिनसे प्लांट हेल्दी ग्रोथ करेगा और फ्लावरिंग भी बढ़िया से करेगा। और अगर आपके प्लांट में फ्लावरिंग नहीं होती तो उस वीडियो में फ्लावरिंग के लिए भी Fertilizer बताया है फ्रेंड्स। तो आज जो Fertilizer बताने वाली हूँ वो मैं अपने किचन के जो वेस्ट हैं, जो फलों के छिलके होते हैं, इनसे मैं Fertilizer बनाने वाली हूँ, जिनमें भरपूर मात्रा में पोटाशियम होता है, कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, फास्फोरस होता है, जिनसे मिट्टी बहुत ही ज़्यादा एसिडिक बनती है और इनसे अच्छी फ्लावरिंग आप ले सकते हैं। जिनमें से बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है साइट्रस फ्रूट, यानी जो खट्टे फल होते हैं, मौसम्बी हो गया, संतरा हो गया। और मैंने जो फल दिए हैं, बहुत सारे फल हैं, इनमें अनार है, जो बनाना है यानी केले का छिलका है, साथ में ये मौसम्बी के छिलके हैं। तो इनमें से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है बनाना का छिलका और जो साइट्रस फ्रूट होते हैं यानी संतरा या मौसम्बी के छिलके जो होते हैं, यानी जो खट्टे फल होते हैं, नींबू के छिलके भी दे सकते हैं। ये प्लांट में फ्लावरिंग लाने में बहुत ज़्यादा कारगर है। और ये देखिए, ये है गुड़। तो थोड़ा सा छोटा सा गुड़ का टुकड़ा दिया है मैंने। इसे जो Fertilizer बनेगा, ताकतवर बनेगा, प्लांट में आप जब भी देंगे बहुत जल्दी ये एब्जॉर्ब करेगा। इसमें जो न्यूट्रिशन होता है भरपूर मात्रा में आयरन भी होता है।
और ताकतवर बनाने के लिए और भी एक चीज़ है, तो ये एक चीज़ है चाय की पत्ती, और दूसरी चीज़ मैं आगे बताने वाली हूँ कौन सी चीज़ मैं Fertilizer में मिलाने वाली हूँ। तो चाय पत्ती मैंने फ्रेश चाय पत्ती लिया है, एक टीस्पून से थोड़ा कम लिया है। और अगर आपके पास पुरानी यूज़ की हुई चाय पत्ती है तो भी आप मिला सकते हैं। और इसके लिए मैंने पानी दिया है, सौ एम एल से थोड़ा ज़्यादा पानी है, और इसको भिगाकर रात भर रखना है। और ये जो छिलका है इनको मैंने रात भर रखा है और इनका जो न्यूट्रिशन है पूरा पानी में आ चुका है, लेकिन इनको आप फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी मैं छान कर पानी निकाल रही हूँ, आप इनमें फिर से पानी देकर रखिए तो इनको आप फिर से इस्तेमाल कर पाएंगे, ठंडी में ये ख़राब नहीं होते। और देखिए मैंने सौ एम एल निकाल लिया है। तो विंटर टाइम में ये Fertilizer आप बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी वीक में एक बार अपने सारे प्लांट में दे सकते हैं। फ्लावरिंग प्लांट में देंगे बहुत ही बढ़िया से फ्लावरिंग होगी, फ्रूटिंग होगी, वेजिटेबल प्लांट में भी दे सकते हैं। और ये देखिए चाय की पत्ती, और चाय पत्ती को मैंने रात भर भिगा कर रखा है। आपको ये चाय पत्ती से क्या होगा, इनको मैं छान लूँगी और इनसे जो पानी है ये मैं Fertilizer में मिला रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सौ एम एल मिलाया है। और चाय पत्ती जो होता है मिट्टी को एन पी के यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तीनों ही देता है। और बहुत सारा न्यूट्रिशन होता है चाय पत्ती में। चाय पत्ती से प्लांट की ग्रोथ बहुत जल्दी होती है। और साथ में ये देखिए, ये और एक ज़रूरी चीज़ जिससे मिट्टी में जो माइक्रोब्स होते हैं ये बढ़ते हैं। मिट्टी में जितने सारे जो, अ, बैक्टीरिया होते हैं जो प्लांट को हानि पहुंचाते हैं, इनको ये नष्ट कर देती है। और इसमें भी बहुत सारे न्यूट्रिशन है जो मैं आगे बताऊंगी आपको। और ये जो Fertilizer बनेगा बहुत ही ताकतवर Fertilizer बनेगा। ये फ्लावरिंग को बूस्ट करेगा, प्लांट की ग्रोथ को बूस्ट करता है। और तो इस Fertilizer को आप दिन में दीजिए, और जब भी देना है फ्रेंड्स मिट्टी को चेक करके ही देना है, यानी मिट्टी ड्राई है तभी आपको इसे प्लांट में देना है।
तो इस Fertilizer को ताकतवर बनाने के लिए हमने बहुत सारे पोषक तत्व मिलाए हैं और इनमें से एक है ये। और इसको बनाने का जो तरीका है, इसको मैंने ये देखिए लौंग यानी क्लोव, तो इसको मैंने चार दिन पानी में डिप करके रखा है और ये जो पानी है बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है। और इसका पोषक तत्व देख लीजिए कितना सारा पोषक तत्व है इसमें। और इससे जो Fertilizer बनता है बहुत ही ज़्यादा Fertilizer ताकतवर बनता है, प्लांट को ग्रोथ करने में मदद करती है।
तो इसमें इतने सारे न्यूट्रिशन हैं, ये एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का काम करती है, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है प्लांट के लिए। और हमारे प्लांट को सोलह सत्रह तरह के न्यूट्रिशन चाहिए
प्लांट की ग्रोथ एनहेंस करने के लिए, फ्लावरिंग करने के लिए। तो पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा तो ही प्लांट अच्छे ग्रोथ करेगा, अच्छी फ्लावरिंग भी करेगा। लेकिन बारिश के टाइम यूज़ नहीं करना है, मानसून में यूज़ नहीं करना है। तो मेरे चैनल में फ्रेंड्स नेचुरल Organic Fertilizer के ऊपर 145 से ज़्यादा वीडियोस हैं जिनसे आप बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग और फ्रूटिंग ले सकते हैं, प्लांट की ग्रोथ बढ़ा सकते हैं। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू।